हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने चैनल Hello Teacher में। इस वीडियो में हम देखेंगे भारतीय संविधान के बारे में प्रश्नोत्तरी, जो कि जनरल नॉलेज का पहला पेपर आपका रहने वाला है 26 तारीख का। तो 26 तारीख के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट चैप्टर है भारतीय संविधान। इसमें से कम से कम तीन से चार क्वेश्चन आपको बनते हैं एग्जाम के लिए। तो इस वीडियो में हम देखेंगे आर्टिकल और अनुच्छेद जो है उसमें से अनुच्छेद के ऊपर दो क्वेश्चन लगभग लगभग बनते हैं। तो इम्पोर्टेंट चैप्टर होने वाला है, तो आप इसको बगैर स्क्रिप्ट किए हुए देख लीजिए। तो महान्यायवादी जो पहला पॉइंट है, महान्यायवादी की नियुक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत की जाती है? वन लाइनर क्वेश्चन है, तो जल्दी जल्दी इसको ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। महान्यायवादी की नियुक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत की जाती है? तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और इसका जो अनुच्छेद है वो है अनुच्छेद 76, ठीक है, छिहत्तरवें अनुच्छेद के हिसाब से जो है महा महान्यायवादी की नियुक्ति की जाती है। इसके बाद जो है संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति लोकसभा भंग कर सकता है? संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति लोकसभा भंग कर सकता है? तो वो अनुच्छेद है अनुच्छेद 85, पचासीवीं नंबर का अनुच्छेद जो है वो राष्ट्रपति लोकसभा भंग करने के लिए है। इसके बाद जो है थर्ड थर्ड क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद में संसद के संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान है? तो अनुच्छेद 108 जो है उसमें संसद के संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान दिया गया है। इसके बाद जो है संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? तो अनुच्छेद 110 हो जाएगा। अनुच्छेद 110 में संविधान के धन विधेयक की परिभाषा दी गई है। इसके बाद जो है संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है? तो संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है? तो वह है अनुच्छेद 123, 123 नंबर का जो अनुच्छेद है उसके अंतर्गत जो है राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है। इसके बाद जो है संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाया जा सकता है? और ये इम्पोर्टेंट है, इसमें से क्वेश्चन बनता ही है। तो संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाया जा सकता है? तो वह है अनुच्छेद 124, इम्पोर्टेंट अनुच्छेद है। तो अनुच्छेद 124 के अनुसार जो है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाया जा सकता है, अनुच्छेद 124। इसके बाद जो है राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय में परामर्श मांग कर सकता है? तो राष्ट्रपति जो है अनुच्छेद 233 के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय में परामर्श की मांग कर सकता है। इसके बाद जो है किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्र के पास अवशिष्ट शक्तियां है? तो वो है अनुच्छेद 248, 248। अनुच्छेद 248 के अंतर्गत जो है केंद्र के पास अवशिष्ट शक्तियां है। फिर एक क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, किस अनुच्छेद में अंतर्राष्ट्रीय समझौते लागू करने के लिए शक्ति प्रदान की गई है? तो अंतर्राष्ट्रीय समझौते लागू करने के लिए जो अनुच्छेद में अनुच्छेद है वो है 253 और 253 अनुच्छेद में जो है अंतर्राष्ट्रीय समझौते लागू करने की शक्ति प्रदान की गई है। उसके बाद है किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति वित्त आयोग का गठन कर सकता है? तो अनुच्छेद 280 के तहत राष्ट्रपति वित्तीय आयोग का गठन कर सकता है। फिर है संपत्ति का अधिकार किस अनुच्छेद में है? तो ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। संपत्ति का अधिकार किस अनुच्छेद में है? तो संपत्ति का जो अधिकार है वो अनुच्छेद 300 क में है, ठीक है, 300 क में और इम्पोर्टेंट है। इसके बाद जो है संविधान के किस अनुच्छेद में संघ और राज्य के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान है? तो ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। तो संविधान के किस अनुच्छेद में संघ और राज्य के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान है? तो अनुच्छेद है 315, आईएमपी अनुच्छेद है। तो अनुच्छेद 315 के अंतर्गत जो है संघ और राज्य के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान दिया गया है। अगला क्वेश्चन है किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी भाषा को राजकीय भाषा घोषित किया गया है? तो हिंदी भाषा को राजकीय भाषा जो घोषित किया गया है वो उसके लिए जो अनुच्छेद है वो है 343 1, ठीक है, 343 सब 1। इसके बाद जो है अगला क्वेश्चन है संविधान के किस अनुच्छेद के तहत अनुसूचित जनजातियों के लिए एक राष्ट्रीय आयोग के गठन का प्रावधान है? तो अनुच्छेद 338 जो है 338 है, उसके अंतर्गत जो है अनुसूचित जनजाति के लिए एक राष्ट्रीय आयोग के गठन का प्रावधान है। फिर है संसद को संविधान संशोधन का अधिकार किस अनुच्छेद में है? तो संसद को संविधान संशोधन का जो अधिकार है वो है अनुच्छेद 368 में, और ये भी आईएमपी हो जाता है। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संविधान प्रक्रिया का उल्लेख है? तो अनुच्छेद 356 जो है उसके अंतर्गत संविधान के अंतर्गत जो है संविधान प्रक्रिया का उल्लेख दिया गया है। फिर है संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग संविधान में एक बार हुआ है? तो वो है अनुच्छेद 352। तो अनुच्छेद 352 में संविधान के अनुच्छेद 352 में जो है मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग संविधान में एक बार हुआ है। फिर है जम्मू कश्मीर को किस अनुच्छेद के अंतर्गत विशेष दर्जा प्राप्त है? तो जम्मू कश्मीर को जो 370 का अनुच्छेद था जो अभी हटाया गया है मोदी सरकार में, तो 370 के वजह से जो था विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था, लेकिन अभी उसको ख़त्म कर दिया गया है।
इसके बाद जो है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का संबंध किससे है? तो ये इसके ऊपर बहुत बार क्वेश्चन बना है और ये इम्पोर्टेंट है तीन सौ छप्पन अनुवाद। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का जो संबंध है वो है राष्ट्रपति शासन से, और राष्ट्रपति शासन का जो क्वेश्चन है वो बहुत बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है, तो ये I am P question है, तो इसको आप हाईलाइट करके रख दीजिए। इसके बाद जो है भारतीय संविधान में समानता का अधिकार पांच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है, वे कौन से है? तो भारतीय संविधान में जो समानता का अधिकार पांच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है वो अनु, अनुच्छेद है चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह। ठीक है, चौदह से अठारह, ठीक है, मतलब चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह। ठीक है, तो भारतीय संविधान में समानता का अधिकार जो है पांच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है, वो कौन से है? तो वो है चौदह से अठारह, मतलब चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह। इसके बाद जो है संविधान के किस अनुच्छेद में मूल कर्तव्य का उल्लेख है? तो है अनुच्छेद इक्यावन क में। अनुच्छेद इक्यावन क में जो है संविधान के मूल कर्तव्यों का उल्लेख दिया गया है। इसके बाद है भारत के नागरिक का कर्तव्य होगा प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार, यह कथन की किस अनुच्छेद में है? तो यह कथन अनुच्छेद ए में है। ठीक है, इसके बाद जो है संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्य सरकार को ग्राम पंचायत के संगठन का निर्देश दिया गया है? तो अनुच्छेद चालीस जो है, अनुच्छेद चालीस में राज्य सरकार को ग्राम पंचायत के संगठन का निर्देश दिया गया है। इसके बाद वर्तमान में संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो इसके ऊपर भी क्वेश्चन बनता है। तो वर्तमान में जो है संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो वर्तमान में संविधान में जो है बारह अनुसूचियां है। तो संविधान की द्वितीय अनुसूची का संबंध किससे है? महत्वपूर्ण पद अधिकारियों के वेतन भत्तों से। ठीक है, संविधान की द्वितीय अनुसूची का संबंध किससे है? तो है महत्वपूर्ण पद अधिकारियों के वेतन भत्तों से। फिर है कौन सी अनुसूची में बाईस भाषाओं का मान्यता दी गई है? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है और इसके ऊपर क्वेश्चन आया है एग्जाम में। कौन सी अनुसूची में बाईस भाषाओं का मान्यता दी गई है? तो वह है आठवीं अनुसूची। आठवीं अनुसूची में जो है बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई है। फिर है दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता संबंधी विवरण किस अनुसूची में है? तो वह है दसवीं अनुसूची। दसवीं अनुसूची जो है दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता संबंधी विवरण की सूची है। इसके बाद जो है संविधान की छठी अनुसूची किस राज्य में लागू नहीं होती है? तो संविधान की जो छठी अनुसूची है वो है मणिपुर। मणिपुर राज्य में लागू नहीं होती है। किस राज्य के आरक्षण विधेयक को नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया है? तो तमिलनाडु जो है, तमिलनाडु के राज, जो राज्य है उसके आरक्षण विधेयक को नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया है। फिर है भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची राज्य में नामों की सूची तथा राज्य क्षेत्र का ब्यौरा देती है? तो पहली अनुसूची जो है इम्पोर्टेंट अनुसूची है। पहली अनुसूची भारतीय संविधान में जो है अनुसूचित राज्यों में नामों की सूची तथा राज्य क्षेत्र का ब्यौरा देती है। इसके बाद जो है भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची परिवर्तित हुई, तो प्रथम संशोधन द्वारा जो है भारतीय संविधान में नवी अनुसूची जो है परिवर्तित हुई है। किस अनुच्छेद के अंतर्गत उपराष्ट्रपति पद की व्यवस्था है? तो अनुच्छेद सिक्सटी थ्री, तिरसठ नंबर का जो अनुच्छेद है उसके अंतर्गत उपराष्ट्रपति पद की व्यवस्था की गई है। वित्तीय आपात की घोषणा किस अनुच्छेद के अंतर्गत होती है? तो अनुच्छेद 360 इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद 360 के अंतर्गत जो है वित्तीय आपात की घोषणा हो जाती है, ठीक है। और ये अनुच्छेद 360 बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके वित्तीय आपात की घोषणा अनुच्छेद 360 के अंतर्गत आती है। राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग का गठन किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया जाता है? तो अनुच्छेद 340 के अंतर्गत जो है राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग का गठन किया जाता है। किस अनुसूची में केंद्र व राज्य के बीच शक्तियों के बंटवारे का वर्णन है? तो वह है सातवीं अनुसूची। तो सातवीं अनुसूची के ऊपर भी क्वेश्चन बनते हैं। किस अनुसूची में केंद्र व राज्य के बीच शक्तियों के बंटवारे का वर्णन किया गया है? तो वह है सातवीं अनुसूची के अंतर्गत। फिर दिया है समवर्ती सूची किस राज्य में संबंधित नहीं है? तो जम्मू कश्मीर से जो है समवर्ती सूची संबंधित नहीं थी। फिर संविधान लागू होने के समय समवर्ती सूची में कितने विषय थे? तो संविधान लागू होने के समय जो है समवर्ती सूची में 47 सब्जेक्ट थे, मतलब सैंतालीस विषय थे। इसके बाद जो है, इसके बाद है वर्तमान में राज्य सूची में कितने विषय है? तो वर्तमान में राज्य सूची में 66 विषय मतलब सड़सठ विषय है। वर्तमान में संघ सूची में कितने विषय है? तो सत्तानवे विषय संघ सूची में दिए हुए हैं। किस अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्यों के जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में प्रावधान है? तो वह है छठी अनुसूची में। इसके बाद जो है भारतीय संविधान का स्रोत सामान्य ज्ञान प्रश्नोत्तरी के ऊपर अपन चर्चा करेंगे, तो इसके ऊपर भी क्वेश्चन बनता है। तो इसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं भारतीय संविधान के स्रोत सामान्य ज्ञान प्रश्नोत्तरी के ऊपर। तो भारतीय संविधान संसदीय प्रणाली किस देश की संविधान से ली गई है? और ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसके ऊपर क्वेश्चन बनते बनते इस टॉपिक के ऊपर, और इससे पहले भी जितने भी एग्जाम हुए हैं इस टॉपिक के ऊपर आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। भारतीय संविधान संसदीय प्रणाली किस देश के संविधान से ली गई है? तो है इंग्लैंड के, और ये आईएमपी क्वेश्चन है। भारतीय संविधान संसदीय प्रणाली इंग्लैंड के संविधान से ली गई है। फिर है भारतीय संविधान का कौन सा लक्षण आयरिश संविधान से अनुप्रे-, अनुप्रेरित है? तो है नीति निर्देशक तत्व, और ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और इसके ऊपर हर बार एग्जाम में क्वेश्चन बनता है नीति निर्देशक सिद्धांत के ऊपर। तो भारतीय संविधान का जो नीति निर्देशक तत्व का जो नीति निर्देशक तत्व सिद्धांत जिसका अपन बोलेंगे वो आयरिश संविधान से अनुप्रेरित है। फिर है भारतीय संविधान का सबसे बड़ा एकाकी स्रोत कौन सा है? तो वह है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935।
तो ये ऊपर की दो लाइनें जो है भारतीय संविधान संसदीय प्रणाली किस देश से ली गई है, तो वो इंग्लैंड से। और भारतीय संविधान का कौन सा लक्षण आयरिश संविधान से लिया गया है, तो वो नीति निर्देशक तत्व जो है आयरिश संविधान से लिया गया है, आपको ध्यान में रखना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर है भारतीय संविधान की संघीय व्यवस्था किस देश की संघीय व्यवस्था से समानता रखती है, तो है कनाडा से, और ये भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। भारतीय संविधान की संघीय व्यवस्था किस देश के संघीय व्यवस्था से समानता रखती है, तो कनाडा की, ठीक है। इसके बाद जो है संविधान में समवर्ती सूची की प्रेरणा कहाँ से ली गई है, तो वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है, ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। संविधान में समवर्ती सूची की प्रेरणा कहाँ से ली गई है, तो ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को किस देश से लिया गया है, तो रूस के संविधान से जो है भारतीय संविधान के मौलिक कर्तव्यों के लिया गया है, और इसके ऊपर भी क्वेश्चन बना है और ये भी इम्पोर्टेंट लाइन हो जाती है। तो भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य का जो लिया गया वो है रूस के संविधान से लिया गया है। फिर राज्य में कलेक्टर का पद अब औपनिवेशिक शासन ने किस देश से उधार लिया था? राज्य में कलेक्टर का पद औपनिवेशिक शासन ने किस देश से उधार लिया था, तो वो इंग्लैंड से लिया था, ठीक है। इसके बाद जो है कानून के समक्ष समान संरक्षण वाक्य कहाँ से लिया गया है, तो कानून के समक्ष समान संरक्षण जो वाक्य है वो संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। फिर सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था भारतीय संविधान ने किस देश के संविधान से ली है, तो संयुक्त राज्य अमेरिका जो है वो देश के संविधान से सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था भारतीय संविधान में ली गई है। इसके बाद है भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश से संविधान से प्रभावित है, तो वो दक्षिण अफ्रीका से है। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी आईएमपी क्वेश्चन है, क्योंकि इसमें से जो क्वेश्चन है बार बार बनते हैं और ये चैप्टर ही बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है, वह है दक्षिण अफ्रीका के। फिर है विधि के समक्ष क्षमता कहाँ से ली गई है, वह है इंग्लैंड के। विधि के समक्ष क्षमता वो इंग्लैंड के संविधान से ली गई है। वह संवैधानिक दस्तावेज कौन सा है जिसका भारतीय संविधान तैयार करने में गहरा प्रभाव पड़ा, तो भारत सरकार अधिनियम 1935 जो है वो संवैधानिक दस्तावेज है जिसका भारत संविधान तैयार करने में बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा है। फिर है भारत के राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियाँ किस देश से ली गई है, तो वो जर्मनी के बीमार संविधान से ली गई है, ठीक है। भारत के राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियाँ किस देश से ली गई है, तो जर्मनी जर्मनी के संविधान से ली गई है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इस चैप्टर को एक बार रिपीट कर लेते हैं। भारतीय संविधान के स्रोत सामान्य जानकारी का जो चैप्टर है बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इसके ऊपर क्वेश्चन बनना ही बनना तय है, एक से दो क्वेश्चन इसके ऊपर बनेंगे। तो भारतीय संविधान संसदीय प्रणाली किस देश के संविधान से ली गई है, तो इंग्लैंड से ली गई है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर भारतीय संविधान का कौन सा लक्षण आयरिश संविधान से अनुप्रेरित है, तो नीति निर्देशक तत्व जो है आयरिश संविधान से प्रेरित है। फिर भारतीय संविधान का सबसे बड़ा एकाकी स्रोत कौन सा है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 फिर है भारतीय संविधान की संघीय व्यवस्था किस देश के संघीय व्यवस्था से समानता रखती है? तो वो कनाडा से समानता रखती है। फिर है संविधान में समवर्ती सूची की प्रेरणा कहाँ से ली गई है? तो वो ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। फिर है भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों के किस देश से लिया गया है? तो रूस के संविधान से लिया गया है। फिर है राज्य में कलेक्टर का पद अनौपचारिक शासन के किस देश से उधार लिया गया है? तो इंग्लैंड से लिया गया है। फिर एक कानून के समक्ष समान संरक्षण वाक्य कहाँ से लिया गया है? वो संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था भारतीय संविधान ने किस देश के संविधान से ली है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका से ली है। फिर है भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? तो वो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से प्रभावित है। फिर है विधि के समक्ष समता कहाँ से ली गई है? तो वो इंग्लैंड से ली गई है। फिर वह संवैधानिक दस्तावेज कौन सा है जिसका भारतीय संविधान तैयार करने में गहरा प्रभाव पड़ा है? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 जो है वो है संवैधानिक दस्तावेज। फिर है भारत के राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियाँ किस देश से ली गई है? तो जर्मनी के संविधान से ये ली गई है। तो ये इम्पोर्टेंट चैप्टर है, बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है। फिर है भारत के संविधान में मूल अधिकार किस देश के संविधान से प्रेरित है? तो वो है संयुक्त भारत के संविधान में मूल अधिकार किस देश के संविधान से प्रेरित है? तो संयुक्त संविधान। तो ये जो है इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये मैं आपको कंफर्म करके बताऊंगा। भारत के संविधान में मूल अधिकार किस देश से संविधान से प्रेरित है, इसमें थोड़ा कंफ्यूजन लग रहा है, मैं आपको कंफर्म करके अगले वीडियो में बता दूंगा। तो संविधान में कानून द्वारा स्थापित शब्दावली किस देश के संविधान से ली गई है? तो वह संयुक्त राज्य अमेरिका से ली गई है। संविधान में कानून द्वारा स्थापित शब्दावली किस देश के संविधान से ली गई है? तो वह है संयुक्त राज्य अमेरिका। फिर है प्रस्तावना की भाषा किस संविधान से ली गई है? तो वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से प्रस्तावना की भाषा ली गई है। तो इम्पोर्टेंट चैप्टर है और इसके ऊपर क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। फिर इसके बाद जो है भारत के संघ राज्य क्षेत्र सामान्य ज्ञान प्रश्नोत्तरी। भारत के संघ राज्य क्षेत्र पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में भारत को कैसे वर्णित किया गया है? तो राज्यों का संघ। भारतीय संविधान में भारत को है राज्यों का संघ बोला गया है, राज्यों का संघ करके इसको वर्णित किया गया है। फिर है भारतीय संघ में किस राज्य को सम्मिलित करने का अधिकार किसको है? तो वो संसद को दिया गया है। ठीक है, भारतीय संघ में किसी राज्य को सम्मिलित करने का अधिकार भारतीय संसद को दिया गया है। फिर संसद किसको बोलेंगे? तो लोकसभा और राज्यसभा राष्ट्रपति मिलकर जो एक सिस्टम तैयार होता है, उसको संसद बोला जाता है। तो नए राज्य का गठन अथवा उन, उसकी सीमा में परिवर्तन करने का अधिकार किसको है? तो संसद को है। नए राज्य का गठन अथवा उसकी परिसीमा उस सीमा में परिवर्तन करने का अधिकार संसद को दिया गया है। पाँच सौ में, पाँच सौ से अधिक देशी रियासतों को भारत में विलय करने के लिए कौन उत्तरदायी है? तो सरदार पटेल। सरदार पटेल जो है पाँच सौ से अधिक देशी रियासतों को भारत में विलय करने के लिए उत्तरदायी है। इसके बाद जो है भाषी आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया? तो भाषी आधार पर राज्यों का पुनर्गठन जो है उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी सन में किया गया। भारतीय आधार, भारतीय भाषा के आधार पर जो राज्यों का गठन हुआ है, मतलब वो है उन्नीस सौ छप्पन के। भाषा ये आधार पर भारत का प्रथम राज्य कौन सा गठित किया गया था? तो आंध्र प्रदेश को गठित किया गया था भाषा के आधार पर भारत का प्रथम राज्य। फिर है राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन कब किया गया? तो उन्नीस सौ तिरपन में किया गया। राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन उन्नीस सौ तिरपन में किया गया। भारत में इस समय कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश थे? तो अट्ठाईस राज्य और सात केंद्र शासित प्रदेश उस समय थे। फिर है पांडिचेरी वर्तमान में पुदुचेरी को किस वर्ष भारतीय संघ में शामिल किया गया? तो उन्नीस सौ बासठ ईस्वी सन में जो है पांडिचेरी को भारतीय संघ में शामिल किया गया। फिर है संविधान लागू होने के पश्चात कौन सा भारतीय संघ का एक आरक्षित राज्य था? वो था सिक्किम। ठीक है, इसके बाद है किस संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत सिक्किम को भारत का सहराज्य बनाया गया? तो पैंतीसवें संशोधन द्वारा जो है सिक्किम को भारत का सहराज्य बनाया गया। फिर हिमाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा कब मिला? तो उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी सन में हिमाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा मिला है। सिक्किम को राज्य का दर्जा कब दिया गया? तो उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी सन में सिक्किम को राज्य का दर्जा दिया गया है। फिर राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिशों के अनुसार भारतीय राज्यों का व्यापक पुनर्गठन कब पूरा हुआ? तो उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी सन में राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश के अनुसार भारतीय राज्यों का व्यापक पुनर्गठन पूरा हुआ। ठीक है, तो इसके बाद जो है रियासतों को भारत में विलय करने के लिए किसके नेतृत्व में मंत्रालय का गठन किया गया? तो सरदार पटेल के नेतृत्व में जो है रियासतों को भारत में विलय करने के लिए गठन किया गया था सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में। फिर राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो फजल अली जो थे राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष थे। फिर नागालैंड को अलग राज्यों का दर्जा कब प्राप्त हुआ? तो एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को जो है नागालैंड को अलग राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ। फिर राज्य का निर्माण किस अनुच्छेद के अंतर्गत होता है? तो अनुच्छेद तीन के अंतर्गत जो है राज्य का निर्माण होता है, आईएमपी है अनुच्छेद तीन। इसके बाद जो भारतीय संघ राज्य में अट्ठाईसवां राज्य कौन सा बना? तो वो झारखंड बना था अट्ठाईसवां। ठीक है, भारतीय संघ राज्य में अट्ठाईसवां राज्य कौन सा बना था? तो झारखंड बना था। तो इसी के साथ जो है यहाँ पे वीडियो स्टॉप कर लेते हैं।
इसी भारतीय संविधान के ऊपर जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है अगले वीडियो में और देखेंगे। अभी तक आपने हमारे चैनल अगर Hello Teacher को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। और एग्ज़ाम अपनी चालीस दिनों पे आ गई है तो छब्बीस तारीख को आपका पहला पेपर होने वाला है जीके का। तो जीके का जो पेपर है उसका जो टॉपिक है एक वो टॉपिक अपन वीडियो बाय वीडियो डिस्कस करेंगे, ठीक है। Thank you, धन्यवाद।